तो जैसे कि आप देख सकते हैं पर रबडी हमारी अच्छे त्यार हो चुके है अब थोड़े दिर बाद हम इस कड़ाई में इसको डालेंगे और फिर हमारे लौकी के साथ उसे पगाएंगे और यह रही कड़ाई और इसमें मैं डालों दो बड़े चमच देशी घी के और इसमें जाएगी हमारे कसीवी लौकी अच्छे से इसका पानी हमें निचोड़ लेना है अब इसे धीर धीर हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे तो यहां पर लौकी का पानी इच्छे से सूख चुका है हम देख सकते हैं अब इसमें बारी है रबडी आड़ करने की अब हम करेंगे फ्लेम थोड़ी सी हाई और इसे कंटिनुसी स्टर करेंगे ताके लगे नहीं सो रबडी का क्लर कुछ इस तरह से आएगा पेल येलो सा जब हम इसमें लौकी एड़ करेंगे तो घबराने की कोई बात नहीं है यहां पर हमारी लौकी की लौकी बहुत खेक हो चुकिए यहां पर मैं आदा किलो लौकी यूस कर रहा हूं दो किलो के दूद के लिए और इसमें जाएगी 200 ग्राम चीनी और इसे भी अच्छा से मिक्स करेंगे हम इसमें पर लौकी हमारी रेडी हो चुकिए इसको हम सीजन करेंगे हिलाइची पॉडर के साथ और इसमें डालूंगा हमें कुछ ट्राइफ रूट्स और एक बार इसको स्टर करके हम कर देंगे गयास बंद अण दिगे आप हमारी लौट्स इकदम पर्फेक्ली ड्रेडी हो चुकियाए मूद कर दो अज़ा आट घ्राइब दो तयूं आटको अटो कर दो